नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं चंद्र प्रकाश सोलंकी स्वागत करता हूं आपका अपेक्स क्लासेस के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम क्लास ट्वेल्थ के सेकंड पार्ट के फर्स्ट चैप्टर को लेकर आए हैं, जो है Ray optics किरण प्रकाशिकी। तो स्टार्ट करते हैं ये चैप्टर। स्टार्ट करने से पहले हम देखते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या कुछ पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये, क्योंकि इस चैप्टर में हम अपने डेली लाइफ से रिलेटेड बहुत सी घटनाओं का अध्ययन करेंगे। <clears throat> जैसे परावर्तन है, और परावर्तन के कारण जो हमारा दर्पण है कैसे वर्क करता है, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण वगैरह। अपवर्तन है, अपवर्तन के बाद में पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, जिससे हम पढ़ेंगे अपवर्तन में कि कोई चीज़ पानी के अंदर है वो ऊपर दिखाई क्यों देती है, अगर ऊपर दिखाई देती है तो कितना ऊपर उठी हुई दिखाई देगी, इन सब के बारे में बात करेंगे। पूर्ण आंतरिक परावर्तन में हम ऑप्टिकल फाइबर को पढ़ेंगे, किस तरीके से प्रकाश या फिर कोई भी ऊर्जा एक जगह से बहुत दूर तक इजीली भेजी जा सकती है। लेंसेज के बारे में हम अध्ययन करेंगे इसमें। <clears throat> प्रिज्म, प्रिज्म में ये विक्षेपण, डेविएशन, डिस्पर्जन कैसे होता है, इसका अध्ययन करेंगे। माइक्रोस्कोप, सूक्ष्मदर्शी के बारे में अध्ययन किया जाएगा। टेलीस्कोप, दूरदर्शी के बारे में भी अध्ययन करेंगे, कैसे ये वर्क करते हैं, इनके बारे में भी पढ़ा जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपना ये इंटरेस्टिंग चैप्टर Ray optics किरण प्रकाशिकी। तो जैसे कि चैप्टर का नेम है किरण प्रकाशिकी, तो सबसे पहले प्रकाशिकी ऑप्टिक्स वर्ड का मीनिंग क्या है। तो प्रकाशिकी भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें प्रकाश का अध्ययन किया जाता है। प्रकाश का नेचर, प्रकृति उसकी, उसका गमन और प्रकाश से संबंधित जितनी भी घटनाएं घटित हो रही है उन सब का अध्ययन जो है प्रकाश की शाखा के अंतर्गत किया जाता है। तो हमने कहा प्रकाशिकी के अंदर हम प्रकाश का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहली बात, प्रकाश क्या होता है, प्रकाश क्या है, लाइट। तो देखिए, अगर मैं आपको बताऊं, जैसे सोलर पैनल है, सोलर पैनल में क्या होता है, प्रकाश गिरता है उसके ऊपर और उससे हम विद्युत ऊर्जा बनाते हैं, ठीक है। तो विद्युत ऊर्जा प्रकाश से बनी है और ये प्रकाश विद्युत ऊर्जा बनी है, इसका मतलब सीधा सा है कोई दूसरी ऊर्जा बदली है विद्युत ऊर्जा के अंदर और प्रकाश आया है, प्रकाश गिरा है, इसका मतलब प्रकाश अपने आप में ऊर्जा का एक रूप है, तब जाकर उसको किसी दूसरी ऊर्जा में बदला जा सका है। अगर प्रकाश के अंदर कोई ऊर्जा होती ही नहीं तो उसको किसी और ऊर्जा के अंदर बदल पाना संभव नहीं होता। इसका, इससे पता चलता है प्रकाश भी एक ऊर्जा का ही रूप है। तो प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है, ये एक ऊर्जा है। जैसे हम देखते हैं नेचर में जो सनलाइट आती है, सूर्य का प्रकाश है, उससे प्लांट्स, पेड़ पौधे ग्रो करते हैं, फल फ्रूट्स बनते हैं उससे, उनको हम कंज्यूम करते हैं और हम अपने आ, हमें ऊर्जा मिलती है। तो ये ऊर्जा प्रकाश से मिल रही होती है, तो ये एक ऊर्जा का रूप है। अगर हम प्रकाश को तरंग प्रकृति के रूप में देखें तो प्रकाश एक तरंग है। प्रकाश को हम विद्युत चुंबकीय तरंग भी कहते हैं। यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग है। अब ये एक नया वर्ड है कि ये विद्युत चुंबकीय तरंग क्या है। तो अगर प्रकाश को अच्छे से समझना है तो हमें इसको पढ़ना पड़ेगा। वैसे ये डिटेल में हमारा इसी पार्ट का सबसे लास्ट चैप्टर में इसके बारे में डिटेल में बात होगी। अभी हम कुछ ज़रूरी चीज़ों, इससे रिलेटेड कुछ ज़रूरी चीज़ों को हम पढ़ लेते हैं, बाकी सारा डिटेल में हम बाद में ही पढ़ेंगे। तो विद्युत चुंबकीय तरंग सिंपल सी बात है, एक ऐसी तरंग जिसके अंदर विद्युत क्षेत्र भी होता है और चुंबकीय क्षेत्र भी होता है, दोनों ही होते हैं, और प्रकाश में भी ये दोनों ही क्षेत्र विद्यमान रहते हैं, इसलिए इसको विद्युत चुंबकीय तरंग कहा जाता है। अब इस विद्युत चुंबकीय तरंग का जो स्पेक्ट्रम है, तरंग दैर्ध्य का स्पेक्ट्रम, वो बहुत ही बड़ा होता है। इसका अर्थ ये है कि कुछ तरंगे ही नहीं होती विद्युत चुंबकीय तरंगे, मतलब एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम का रेंज है तरंग दैर्ध्य का, मतलब बहुत सारा तरंग दैर्ध्य वाली तरंगे हैं ऐसी जिसकी रेंज बहुत बड़ी है, वो सब विद्युत चुंबकीय तरंगे होती है। तो हम एक इसकी विद्युत चुंबकीय तरंगों को हमने मुख्य कुछ भागों में बांट रखा है, तो उसके बारे में हम थोड़ा पढ़ते हैं। ये मैंने एक स्केल बनाई, आप समझ लीजिए एक तरंग दैर्ध्य की स्केल है। यहाँ पर कम तरंग दैर्ध्य है और जैसे जैसे हम इस तरफ जा रहे हैं तरंग दैर्ध्य बढ़ रहा है। अब आप कह सकते हो ये तरंग दैर्ध्य की स्केल है, तो आप कह सकते हो दूसरी तरफ से एक, एक आवर्ती की भी स्केल है, पर आवर्ती कैसी होगी, ये घट रही होती है आवर्ती, ऐसे इस तरफ से जाएगी आवर्ती घट रही होती है, और आवर्ती और ऊर्जा समानुपाती होती है। तो आप समझ सकते हैं कि ऊर्जा के घटते हुए क्रम को दर्शा रहा हूं, या फिर आवर्ती के घटते हुए क्रम को दर्शा रहा हूं, या फिर तरंग दैर्ध्य के बढ़ते हुए क्रम को दर्शा रहा हूं, एक ही बात है। तो मान लीजिए हमने एक तरंग दैर्ध्य का एक स्पेक्ट्रम बनाया और मान लीजिए सारी विद्युत चुंबकीय तरंगें इसी के अंदर विद्यमान हैं। जैसे मैथ्स में हम नंबर लाइन बनाते हैं और हमने कह दिया सारे नंबर्स इसके अंदर विद्यमान हैं, तो हमने कह दिया इस पूरी इतने यहाँ से यहाँ तक जितनी भी स्केल है इसमें सारी विद्युत चुंबकीय तरंग विद्यमान है, उनकी तरंग दैर्ध्य यहाँ पर उनकी सारी की तरंग दैर्ध्य है। अब इनको विद्युत चुंबकीय तरंगों को हमने कुछ मुख्य भागों में बांट रखा है, देखते हैं। पहला जो भाग है उसे हम बोलते हैं गामा रे, गामा किरणें। दूसरा एक्स किरणें, एक्स रे। तीसरा पराबैंगनी। चौथा है दृश्य प्रकाश। नेक्स्ट हम बांट सकते हैं इसको अवरक्त के अंदर, अवरक्त किरणें। अगला जो हो जाएगा वो हो जाएगा सूक्ष्म या माइक्रोवेव्स, सूक्ष्म किरणें, सूक्ष्म तरंगे। और लास्ट रेडियो तरंगे। ये हम विद्युत चुंबकीय तरंगों को, को इस इतने भाग में बांटते हैं। मतलब बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम है विद्युत चुंबकीय तरंग का, उसमें मान लीजिए इतने से इतने, अब ये यहाँ पे कोई एक तरंग दैर्ध्य है, यहाँ पर कोई एक तरंग दैर्ध्य है, इस तरंग दैर्ध्य के अंदर आने वाली, इस तरंग दैर्ध्य, जो दो तरंग दैर्ध्य है इनके बीच में हर कोई तरंग दैर्ध्य वाली विद्युत चुंबकीय तरंगों को हम गामा रे बोलते हैं। अब जैसे मान लीजिए इस गामा रे की तरंग दैर्घ्य का परास क्या है, ये हम यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे, ये हम सबसे लास्ट चैप्टर में डिस्कस करेंगे। गामा के बारे में डिटेल में भी डिस्कस करेंगे, एक्सरे के बारे में भी डिटेल में डिस्कस करेंगे, अपना सबसे लास्ट पोर्शन हो जाएगा चैप्टर का सबसे लास्ट, है ना। अभी हम <clears throat> जो जरूरी है वही पढ़ेंगे। जैसे अगर बात की जाए, जैसे मान लीजिए हम घर के बाहर हैं और घर के बाहर हैं तो हम देख रहे हैं सूर्य का प्रकाश आ रहा है और हम सूर्य के प्रकाश को देख भी रहे हैं और हमें लगता है कि जो हमें प्रकाश दिख रहा है हमारे आसपास वही सूर्य का प्रकाश है, जबकि ऐसा नहीं है। सूर्य से आने वाला प्रकाश और भी है परंतु वो हमें दिख नहीं रहा है। एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम, सूर्य के प्रकाश का बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम आ रहा होता है, उसमें से बस एक छोटा सा स्पेक्ट्रम हमें दिखता है, बाकी वाला नहीं दिखता हमें।
तो देखते हैं कि सूर्य के प्रकाश से पृथ्वी पर कौन सा स्पेक्ट्रम मिलता है, पृथ्वी पर कौन सा आता है इसके अंदर से, इत, इतने इस विद्युत चुंबकीय तरंगों में से पृथ्वी पर सूर्य से कौन कौन सा आ रहा होता है। तो देखिएगा उसमें से पराबैंगनी है, ये आता है पृथ्वी पर, दृश्य प्रकाश आता है धरातल पर, और अवरक्त आता है। ये तीन हैं जो सूर्य से आ रहे होते हैं और पृथ्वी पर हमको मिलते हैं। उनमें से पराबैंगनी हमें नहीं दिखता प्रकाश, और अवरक्त भी नहीं दिखता, इस बात का ध्यान रखें। दिखता कौन है? सिर्फ दृश्य प्रकाश, इसलिए इसका नाम ही क्या है? दृश्य प्रकाश, दिखने वाला प्रकाश। और ये बाकी जितने भी है, ये ये और बाकी सब अदृश्य प्रकाश है जो दिखते नहीं है, ठीक है ना, या फिर कह सकते हो अदृश्य विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं। अब आपको मैं बता दूं, पराबैंगनी जो है हमारे पृथ्वी पर जो सूर्य से आ रही है, उनमें से पराबैंगनी का जो भाग है वो लगभग एट परसेंट होता है, लगभग आठ परसेंट, ठीक है। और पराबैंगनी हम सब जानते हैं हानिकारक होता है हमारे लिए, बट ये विटामिन डी का भी एक सोर्स है, ये भी अपन को ध्यान में रखना है। अवरक्त किरणें ज़्यादा इसलिए नहीं आ पाता ये पराबैंगनी क्योंकि ओजोन लेयर की वजह से वो हमारे यहाँ तक पहुँच नहीं पाता। आयनोस्फीयर की वजह से जो ज़्यादा ऊर्जा वाला होता है वो, ये जो ज़्यादा ऊर्जा वाले होते हैं वो आयनोस्फीयर और इनकी वजह से धरातल तक पहुँच नहीं पाते इतना, ठीक है। अब जो है अवरक्त, ये सबसे मेजर पार्ट में आता है सूर्य से, जो कि लगभग 49% होता है, 49% दिखता नहीं है, सबसे ज़्यादा भाग में है। इसका जो मेन काम है वो हीटिंग इफेक्ट है, जो ये गर्मी और जो उष्मा जो आ रही होती, जो जिससे हम उष्मा ले रहे होते हैं सूर्य के प्रकाश से, वो उस उष्मा का जो रेस्पॉन्सिबल है, वो जिम्मेवार है, वो है अवरक्त किरण है, ठीक है। तो ये गर्मी जो हमारे धरातल पर होती है उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल है। अब है रहा जो सबसे इम्पोर्टेंट, वो है दृश्य प्रकाश। ये एक दिख-, दिखने वाला प्रकाश है। एक बात ध्यान रखना, ये प्रकाश सिर्फ ना केवल हमें दिखता है, बट हमें दूसरी वस्तुओं को, जो हमारे आसपास रखी वस्तुओं को जिन्हें हम देख पा रहे हैं, उनको देखने में भी यही प्रकाश हेल्प करता है, दृश्य प्रकाश। ये वाला प्रकाश, ये वाला प्रकाश हमें देखने में नहीं तो दिखते हैं, नहीं देखने में हेल्प करते हैं। अगर मैं, और ये जो होता है वो लगभग 42% लगभग आ रहा होता है पृथ्वी के धरातल पर।
ये हमें देखने में भी हेल्प करता है। अब एक बात जो मेन दिमाग में आती है कि पराबैंगनी अवरक्त में ऐसा क्या है जो दिख नहीं सकते और दिख अपन को वो चीज़ देखने में हेल्प नहीं कर सकते, जबकि दृश्य प्रकाश दिखा देता है। तो जो दृश्य प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य का जो रेंज होता है, मैं लिख देता हूँ क्योंकि इसका तो हमें पढ़ना है, इसी को हम आगे पढ़ेंगे। तो इसका तरंग दैर्ध्य का रेंज 400 नैनोमीटर से साढ़े सात सौ नैनोमीटर, अलग से ढंग से लिख देते हैं हम, 400 नैनोमीटर टू 750 नैनोमीटर, ये रेंज होता है, लगभग रेंज है ये। किसी बुक में आपको थोड़ा बहुत ऊपर नीचे 380 टू 780 मिल सकता है नैनोमीटर। इसका मीनिंग ये है कि सात सौ, चार सौ नैनोमीटर से 750 नैनोमीटर के बीच में आने वाली हर तरंग दैर्ध्य वाली विद्युत चुंबकीय तरंग हमको दिखेगी और हमको देखने में हेल्प करेगी। अब इसमें ऐसा क्या है कि यही देखने को में हेल्प करती है, बाकी दूसरी नहीं? तो ऐसा है कि इस रेंज की, इस तरंग दैर्ध्य के रेंज की जब प्रकाश किरणें हमारी आंखों में प्रवेश करती है तो हमारी आंखों में सेंसेशन क्रिएट करती है और उसके कारण हमें चीज़ें दिखाई देती है, संसूचन करती है हमारे आंखों में जाकर। जबकि ये दूसरी जो भी है, भले ये ये हो और भी कोई दूसरी विद्युत चुंबकीय तरंग हो, वो हमारे आंखों में कुछ ऐसा संसूचन क्रिएट नहीं कर पाती। तो वो जैसे मान लीजिए वैसे एक पर्टिकुलर तरंग दैर्ध्य है, ये वाली तरंग दैर्ध्य की आई तो हमारे आंख में कोई तरह का इफेक्ट देखने के लिए कोई हेल्प नहीं कर सकती ये वाली, क्योंकि इनकी तरंग दैर्ध्य कुछ ऐसी है। ये वाली जो तरंग दैर्ध्य है, ये वाली तरंग दैर्ध्य जब हमारे आंखों में जाती है विद्युत चुंबकीय तरंगे, तो हमें देखने में हेल्प करती है। भाई आप कह सकते हो, जैसे मान लीजिए एक रेडियो है, अब एक रेडियो है वो किसी फिक्स फ्रीक्वेंसी को या फिर किसी फ्रीक्वेंसी के एक बड़े रेंज को आपको सुना सकता है, अपन चेंज कर सकते हैं बट एक फिक्स रेंज तक। अब उससे ज़्यादा रेंज की फ्रीक्वेंसी जो आपके रेडियो में उपलब्ध नहीं है, हम थोड़ा ना सुन सकते हैं उसको। तो उसी प्रकार के हमारे यहाँ एक तरीके से रेडियो है और 400 नैनोमीटर से साढ़े सात सौ नैनोमीटर तक वाले को ही वो देखने में दिखा सकती है उसको, बाकी वालों को नहीं। तो इस तरीके से हम सोच समझ सकते हैं। तो ये वाली बात। और जो भी आज अपन कलरफुल वर्ल्ड जो देख रहे हैं हमारे चारों ओर, वो सिर्फ दृश्य प्रकाश के बदौलत ही है। ठीक है, तो आगे इस चैप्टर में हम अगर प्रकाश वर्ड बोल रहे हैं तो उसका मीनिंग सिर्फ दृश्य प्रकाश से ही, क्योंकि इस चैप्टर में हम वस्तुओं को किसी वस्तु का इमेज देखते हैं, प्रतिबिंब देखते हैं, प्रतिबिंब निर्माण करते हैं और उसके अंदर, और जैसे मान लीजिए प्रिज्म के अंदर विक्षेपण वगैरह होता है, कलर्स होते हैं, <clears throat> उनकी उनका अध्ययन करेंगे तो वो सब का सब दृश्य प्रकाश के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, तो हम आगे दृश्य प्रकाश ही पढ़ने वाले हैं। दृश्य प्रकाश में, दृश्य प्रकाश को भी हम सात रंगों में बांट दिया करते हैं। दृश्य प्रकाश को हम इस तरीके से सात रंगों में बांट देंगे। विबग्योर, ये इस तरीके से हम सात रंगों में दृश्य प्रकाश को बांट सकते हैं, है ना, बैंगनी, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। और अपन देख सकते हैं कि ये जो तरंग दैर्ध्य का जो रेंज है, जैसे तरंग दैर्ध्य इसकी कम, इसकी ज़्यादा, इसकी ज़्यादा, इसकी ज़्यादा, इसकी इससे भी ज़्यादा, इसकी इससे भी ज़्यादा और इसकी सबसे ज़्यादा दृश्य प्रकाश के अंदर। तो अब ये बात आपको ध्यान रखना है, रेड की तरंग दैर्ध्य इन बाकी सबसे सबसे ज़्यादा होती है और सबसे कम किसकी होती है, वॉयलेट, बैंगनी की, है ना। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसी में सात कलर, सात कलर में इनको बांटा जा सकता है। ओके, दृश्य प्रकाश क्योंकि है तो प्रकाश ही, और प्रकाश की जो चाल होती है, प्रकाश की जो चाल होती है वो आपको मालूम है कितनी है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड। ध्यान ही रखना ये निर्वात के अंदर है। हवा के अंदर चाल इससे थोड़ी कम होती है, हाँ हम अप्रोक्स ये मान सकते हैं उसके लिए हवा में भी, बट ध्यान रखना है हवा में इससे भी थोड़ी कम होती है, पानी में हवा से भी कम होती है और कांच में देखा जाए तो पानी से भी कम होती है प्रकाश की चाल। तो इस तरीके से देख रहे हैं जैसे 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 ये माध्यम जो है वो सघन होता जा रहा है, वैसे वैसे चाल भी प्रकाश की उसके अंदर चाल भी कम होती जाती है। माध्यम के बारे में भी आगे बात जरूर करेंगे और प्रकाश की चाल के बारे में भी नेक्स्ट अपवर्तन के अंदर वापस बात करेंगे इसके बारे में। अब जैसे एक एग्जाम्पल दूं मैं हनी बीज का, मधुमक्खियों का, तो मधुमक्खियों जो होती है वो है वो पराबैंगनी किरणों को भी देख सकती है। अब मैंने कहा ना भाई एक रेडियो है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है अपनी आंख, है ना। अब इस एक पर्टिकुलर रेडियो कितनी रेंज का देखता है, सुन फ्रिक्वेंसी सुनाता है हमें, डिपेंड करता है उसके ऊपर। तो सेम जो है मधुमक्खियां जो है इतनी पराबैंगनी की इतनी रेंज वाली विद्युत चुंबकीय तरंग को भी देख सकती है और इतनी रेंज के कारण वो वस्तुएं भी देख सकती है। मतलब इतनी जो रेंज है पराबैंगनी की मधुमक्खियों को वस्तुएं दिखाने में भी हेल्प करती है, ये तो है ये, साथ में ये एक्स्ट्रा रेंज है। तो इस तरीके से कुछ कीड़ों में दृश्य प्रकाश जो है उसका परास कम भी हो सकता है और कुछ ज्यादा भी हो सकता है। तो उनके लिए ये भी तो दृश्य है, ये भी दृश्य प्रकाश है उनके लिए, मधुमक्खियों के लिए, तो डिपेंड करता है, है ना। नेक्स्ट देखते हैं हम, किरण, क्योंकि हमारे चैप्टर का नाम किरण प्रकाशिकी है, तो किरण का मतलब क्या होता है? किरण का मतलब प्रकाश से नहीं है, किरण सिर्फ प्रकाश की दिशा का बोध कराता है। इसे हम तीर के चिन्ह द्वारा व्यक्त करते हैं, कुछ इस तरीके से, ये कुछ, ये किरण बन चुकी है। और ये क्या बताती है हमें? ये हमें ये बता रही है कि प्रकाश इधर से इधर जा रहा है। अगर एक किरण मैं इस तरीके से बनाऊं, इसका मतलब ये हमें बता रही है कि प्रकाश इस दिशा के अंदर गमन कर रहा है, तो ये प्रकाश की दिशा का बोध कराता है। और हमें ध्यान रखना है, प्रकाश सदैव एक सरल रेखा में के अनुदिश गमन करता है, एक सरल रेखा में गमन करता है, जब तक कि कोई बाधा ना आ जाए और माध्यम ना बदल जाए। बाधा आ गई तो अपना पाथ चेंज कर देगा, और अगर माध्यम बदल गया तो भी अपना पाथ चेंज कर सकता है। तो इस बात का ध्यान रखना है। वैसे नॉर्मली ये एक सरल रेखा में गमन करता है प्रकाश। किरण पुंज क्या है? बीम। जैसे अब हम एक टॉर्च का उदाहरण लें, एक टॉर्च कुछ इस तरीके से, एक टॉर्च है, और इससे निकलने वाली प्रकाश किरणों का अगर हम देखें कि इस तरीके इसमें से कैसे प्रकाश किरण निकलेगी, तो आप जानते हैं कुछ इस तरीके से प्रकाश किरणें निकलती है इसमें से। इस तरीके से हमें लगता है कई सारी प्रकाश किरणें एक साथ निकल रही है टॉर्च में से। तो बहुत सी प्रकाश किरणों के समूह को, है ना, bunch of ray is called beam, किरण पुंज कहलाता है। जैसे हमारी गाड़ी की जो हेडलाइट्स है उसमें किरण पुंज निकलता है, बहुत सी प्रकाश किरणें एक साथ निकल रही है, तो किरण पुंज है वो, ठीक है। नेक्स्ट, प्रकाशिकी, क्योंकि हम प्रकाशिकी का अध्ययन कर रहे हैं तो मालूम होना चाहिए इसके कितने भाग है। अगर ट्वेल्थ लेवल तक का देखें तो प्रकाशिकी को हम, ऑप्टिक्स को हम दो भागों में बांट सकते हैं, किरण प्रकाशिकी और तरंग प्रकाशिकी। आगे क्वांटम प्रकाशिकी वगैरह भी है, पर हमारे ट्वेल्थ में ये है किरण प्रकाशिकी जो हम पढ़ रहे हैं, और तरंग प्रकाशिकी को हम नेक्स्ट चैप्टर, जो अपना नेक्स्ट चैप्टर ही है तरंग प्रकाशिकी, वो वेव ऑप्टिक्स, जिसे हम फिजिकल ऑप्टिक्स भी बोलते हैं, वो हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। किरण प्रकाशिकी जिसे हम Ray optics या ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स भी कहते हैं, इसके अंदर हम बड़ी ज्योमेट्री बनाएंगे या फिर कह सकते हैं कि ज्योमेट्री भी की भी हेल्प लेंगे इसमें बनाने में, तो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, ज्यामितीय प्रकाशिकी। अब मेन जो है इन दोनों में क्या आ, फर्क है, जो मेन डिफरेंस है वो कुछ इस तरीके से है कि किरण प्रकाशिकी के अंदर, Ray optics के अंदर प्रकाश का जो इंटरेक्शन होता है वो बड़े बड़े वस्तुओं से होता है प्रकाश का इंटरेक्शन। प्रकाश बड़ी बड़ी वस्तुओं पर गिरता है तब क्या होता है, ये हमें पढ़ना होता है इसके अंतर्गत। तो इसमें प्रकाश जब बड़ी वस्तुओं पर गिरता है तब क्या होता है, तब हम वो उस, वो उस समय किरण प्रकाशिकी वहां पर वैलिड रहती है। और इसके अंदर प्रकाश का जो इंटरेक्शन होता है बहुत ही छोटी छोटी वस्तुओं से होता है। उस समय फिर हम वहां पर तरंग प्रकाशिकी से हम वो चीज़ समझते हैं। अब ये तो बता दी ये बड़ी वस्तुएं, ये छोटी वस्तुएं, पर ये कितनी बड़ी और ये कितनी छोटी, तो उसके लिए एक क्राइटेरिया है तरंग प्रकाश की तरंग दैर्ध्य। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की रेंज हमने अभी अभी आपको बताई है। तो प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य है उससे अगर वस्तु बहुत बड़ी है तो इसका मतलब उस वस्तु पर जो हम किरण प्रकाशिकी अप्लाइड करेंगे। मतलब अगर जो वस्तु का जो आमाप है, वस्तु की जो साइज है वो प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से कई गुना बड़ी हो तब जाकर हम उसमें किरण प्रकाशिकी अप्लाई करेंगे। और अगर वस्तु जो है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि की हो, लगभग प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि की हो, तो उसके अंदर हम तरंग प्रकाशिकी का अध्ययन करेंगे उस केस में। जैसे अगर हम इसमें पढ़ेंगे यंग्स डबल स्लिट, तो हम उसमें स्लिट्स की चौड़ाई जो होती है वो 0.0001 mm होती है, जो कि बहुत ही छोटी है, वो लगभग प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की कोटि की होती है। तो उस समय हम वहाँ पर तरंग प्रकाशिकी अप्लाई करते हैं। और हाँ, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ चुका है अपने C P M T eighty nine, ninety four, two thousand one, इससे रिलेटेड कि Ray optics कहाँ फेल हो जाता है, है ना, यहाँ पर कहाँ अप्लाई होता है। तो ऐसे मान लीजिए अगर बहुत पूछा है कि Ray optics कहाँ फेल होता है, तो इस तरीके चार ऑप्शन मिल जाएंगे अपन को। जब वस्तु की साइज तीन सेंटीमीटर या से चार सेंटीमीटर हो, या कुछ इस तरीके से वस्तु की साइज, या फिर एक मीटर हो वस्तु की साइज, डायमेंशन आकार एक मीटर का हो लगभग, या फिर कहेगा कि वस्तु की साइज प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से छोटी हो, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से छोटी हो, छोटी, और या फिर वस्तु की साइज प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से बड़ी हो। तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिल जाएंगे। तो कहां पर आ, फेल हो जाएगा हमारा Ray optics, यहां पर अप्लाई होगा, क्योंकि देखो तीन सेंटीमीटर चार सेंटीमीटर बहुत बड़ी शेप है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से देखें तो ये बहुत बड़ा है। अगर इस तरह की वस्तु इतनी हो, एक मीटर भी बहुत बड़ा है, और प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से बड़ी हो तो तो लगेगा ही लगेगा।
Ray optics वहां पर अप्लाई होगा ही होगा। ये तभी नहीं होगा, कहाँ फेल होगा, जहां पर प्रकाश की तरंग दैर्ध्य, वस्तु जो है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से भी छोटी होती हो, उसका आमाप जो है, वस्तु का आकार जो है प्रकाश की तरंग दैर्ध्य से छोटा होता हो, वहां Ray optics फेल हो जाता है। ठीक है, वहां पर हम तरंग प्रकाशिकी का अध्ययन करते हैं उस कंडीशन के अंदर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं भाई, किसी माध्यम की परिसीमा पर प्रकाश का व्यवहार। तो देखते हैं इसके अंदर हम इसमें अब पढ़ेंगे कि अगर कोई प्रकाश एक वस्तु की सतह पर गिरता है तो उस समय क्या-क्या घटनाएं घटित हो सकती हैं। तो हम एक वस्तु बनाते हैं, ये मान लीजिए कोई एक वस्तु है और एक प्रकाश किरण इस तरीके से इसके ऊपर आपतित हो रही है। आने वाली प्रकाश किरण को आपतित प्रकाश किरण कह सकते हैं, है ना। आपतित हुई है एक प्रकाश किरण, <clears throat> तो इसको हम आपतित प्रकाश बोल सकते हैं या आपतित किरण बोल सकते हैं। तो ये अपने आपतित किरण। अब जब एक प्रकाश गिर रहा है, मैं बोल सकता हूं ऊर्जा आ रही है या ऊर्जा आपतित हो रही है, एक ही बात है। तो अगर कोई ऊर्जा आपतित हो रही है, एक प्रकाश आपतित हो रहा है किसी वस्तु की सतह पर, तो क्या घटनाएं हो सकती है? तो एक ये काम हो सकता है, एक ये घटना घटित हो सकती है कि ये प्रकाश या ऊर्जा वापस लौट आए, टकराकर वापस लौट आए। एक तो ये काम हो सकता है। दूसरा, दूसरा ये हो सकता है कि ये जो प्रकाश ऊर्जा है वो इस माध्यम में उस वस्तु के अंदर प्रवेश कर जाए, जिसे हम पारगमन कह सकते हैं। वैसे लौट के आने को हम परावर्तन बोलते हैं, तो हम कहेंगे यहाँ पर तो हुआ है परावर्तन, अगर ऐसी घटना हुई है तो इसे हम बोलेंगे परा, आ, परावर्तन। और कुछ <clears throat> इस तरह की घटना हुई है कि मतलब दूसरे माध्यम में प्रवेश कर गई, इसे हम पारगमन बोल सकते हैं या फिर अपवर्तन कह सकते हैं। और कुछ प्रकाश जो है वो इस सतह के द्वारा, इस वस्तु के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, तो उसे अवशोषण कहेंगे। यहाँ पर सतह पर वस्तु अपने अंदर उसको अवशोषित कर लेती है। मान लीजिए यहाँ पर सतह पर अवशोषण हो जाता है कुछ मात्रा में, ओके, इसे हम क्या बोलते हैं? परावर्तन। यहां पर क्या हुआ? परावर्तन। अगर ऐसी घटना घटित होती है तो उसे हम क्या बोलते हैं? अपवर्तन या पारगमन। और एक घटना क्या घटित हो सकती है? अवशोषण हो सकता है, मतलब ऊर्जा आएगी तो ऊर्जा वापस लौट सकती है, परावर्तन हो सकता है उसका, उस वस्तु के अंदर प्रवेश कर सकती है, पारगमन या अपवर्तन बोल सकते हैं उसका, और या फिर उसके द्वारा अवशोषित कर ली जाएगी। एक ही वस्तु के द्वारा मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ। जैसे पानी के बारे में बात करते हैं अपन, रुका हुआ पानी। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, किसी भी अगर वस्तु को हम देख पा रहे हैं, जैसे मान लीजिए हम इस वस्तु को देख पा रहे हैं, उसके लिए ये आवश्यक है कि उस वस्तु से टकराकर प्रकाश किरणें हमारी आंखों में गिरे। जैसे मैं एक टॉर्च का उदाहरण देता हूँ, अंधेरा है, मान लीजिए लाइट चली गई है और हम टॉर्च जलाते हैं तो टॉर्च से किरण पुंज निकलता है, है ना, और वो किरण पुंज जिस जिस वस्तु पर गिरता है वही हमें, वही एरिया या उसमें रखी वही वस्तुएं हमें दिखाई देती है। क्यों? कि किरण पुंज प्रकाश किरणें उसी पर गिरी है और टकरा कर आपकी आंखों में आ रही है तो वही दिखाई दे रही है, बाकी इधर जो आसपास है उन उन पर वो प्रकाश किरणें जा ही नहीं रही है, तो इस वजह से हम उनको देख ही नहीं पा रहे हैं। तो सीधी सी बात है, किसी वस्तु को देखना है तो उससे प्रकाश किरणें हमारे आंखों में आनी चाहिए। तो जब हम एक रुके हुए पानी में <clears throat> हम देखते हैं कि हम अपनी शक्ल देख सकते हैं। एक बात ध्यान रखना, हम अपनी किसी पर इमेज देख पा रहे हैं, आ, किसी तल पर, किसी एक समतल पर, तो इसका मतलब है कि वहाँ पर परावर्तन हुआ है। तो रुके हुए पानी में हम देखते हैं कि हम अपनी प्रतिबिंब उसमें देख पा रहे हैं, अपना प्रतिबिंब देख पा रहे हैं, और कोई आसपास अगर पेड़ है उनका प्रतिबिंब भी हम उसमें देख पा रहे हैं। और इसका मतलब ये है, प्रतिबिंब अपन को दिख रहा है, इसका सीधा सा मतलब है कि प्रकाश का वहाँ पर परावर्तन हुआ है। परावर्तन के कारण ही वो हमें दिख पा रहे हैं, क्योंकि उस वस्तु से, मान लीजिए कोई पेड़ है, उस पेड़ से प्रकाश किरण आई, उसका रीज़न ये है, और प्रतिबिंब दिख रहा है, उसका रीज़न, क्योंकि प्रतिबिंब तभी दिख सकता है जब प्रकाश किरणें उस पेड़ से होकर आ रही हो और उस पानी के ऊपरी स्तर से टकराकर हमारी आंखों में गिर रही हो, तब वो प्रतिबिंब दिखता है। तो इससे जो प्रतिबिंब दिखता है, इससे स्पष्ट हो जाता है कि वहां पर क्या हुआ है, परावर्तन हुआ है। दूसरी बात, हम पानी के अंदर रखी हुई वस्तुओं को इजीली देख पाते हैं। अब उसके अंदर क्या होता है, आप खुद देखिए, किसी, अभी मैंने कहा किसी वस्तु को देखने के लिए दिख रही है, इसका मतलब प्रकाश उससे आपकी आंखों में आ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि अंदर कोई वस्तु है और अपन देख पा रहे हैं उसको, इसका मीनिंग है कि प्रकाश उससे होते हुए अपने आंखों में आ रहा है। हम कहाँ हैं? पानी में नहीं है, बाहर है, हवा में है, और वस्तु कहाँ है? पानी में। इसका मतलब प्रकाश किरण पानी से हुई होकर आई, फिर हवा में भी चली गई, मतलब पार कर गई।
एक माध्यम से दूसरे माध्यम में आ गई, तो इसे हम क्या बोलते हैं, अपवर्तन बोलते हैं। वहां पर हम कह सकते हैं इसमें पारगमन हुआ है। तीसरा एग्जाम्पल हम समझ सकते हैं, देखिए जब धूप खिलती है तो हम देखते हैं पानी गर्म भी हो रहा होता है। हम अपने घरों में पानी कैसे गर्म करते हैं, गैस पर रखकर। उससे क्या होगा, उसको उष्मा मिलेगी, उष्मा बढ़ जाती है उसके अंदर, इसलिए वो गर्म हो जाता है, सिंपल सी बात। अब यहाँ पर उष्मा बढ़ाने वाला कौन है, यहाँ पर पानी को किससे, गैस से गर्म कर रहे हैं, ऐसा तो कुछ नहीं हो पा रहा है। तो हम सीधी सी बात देख रहे हैं कि प्रकाश आ रहा है, प्रकाश गिर रहा है, और प्रकाश अपने एक ऊर्जा का ही रूप है और एक ऊर्जा दूसरे में परिवर्तित हो सकती है। तो प्रकाश उष्मा ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, जिससे वो गर्म हो जाता है। तो हमने एक ही वस्तु से हमने तीनों के तीनों फिनोमिना, घटनाएं समझ ली है। तो <clears throat> इसका मतलब यह है कि जो टोटल एनर्जी जो हमको मिली है, जो हमको टोटल एनर्जी जो मिल चुकी है हमको, जिसे मैं ई बोलूंगा, यहां से टोटल एनर्जी आ रही है ई, है ना, यहां पर गिर रही है, परावर्तन जो है रिफ्लेक्शन कह सकते हो, रिफ्लेक्शन हो गया, ये क्या हो गया, ट्रांसमिशन हो गया, और ये हो गया एब्जॉर्प्शन। तो जो टोटल एनर्जी जो आई उसका कुछ भाग रिफ्लेक्ट हो जाता है, परावर्तित हो जाता है एनर्जी का, मतलब वापस उसी माध्यम में लौट जाता है। कुछ भाग अपवर्तित हो जाता है, उस माध्यम में दूसरे माध्यम में घुस जाता है, और कुछ भाग अवशोषित हो जाता है, एब्जॉर्ब हो जाता है, अवशोषण हो जाता है उसका। अब बात आती दिमाग में कि हाँ सर, अगर ये जरूरी तो ना ये भी हो हर एक के अंदर, सिर्फ परावर्तन हो सकता है, मतलब एक बहुत सी प्रकाश किरणें आई, बहुत सी ऊर्जा आई और सारी की सारी लौट गई। ऐसा तभी हो सकता है जब हमारा जो ये सतह हो, ये इंटरफेस हो, इंटरफेस परिसीमा एक वो जगह जो दो माध्यमों को अलग अलग करती है, उसके इस तरफ माध्यम अलग होगा, इस तरफ माध्यम अलग होगा। तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि प्रकाश आया है पूरा का पूरा लौट गया, क्योंकि इसके लिए सतह का एक आदर्श परावर्तक सतह होनी चाहिए, आदर्श परावर्तक सतह, और आदर्श परावर्तक सतह नहीं मौजूद है कि सारा का सारा प्रकाश को परावर्तित कर दे, ऐसी सतह ही नहीं है। तो कभी भी हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन हो ये संभव नहीं है। हंड्रेड परसेंट ट्रांसमिशन हो, जो आया सारा का सारा दूसरे माध्यम घुस गया, संभव नहीं है। और हंड्रेड परसेंट एब्जॉर्ब हो ये संभव नहीं है, आदर्श नहीं है हमारे पास। तो इसका मतलब जो ऊर्जा आई है वो वापस पूरी की पूरी आप वापस नहीं ले सकते, पूरी की पूरी आ, उसके दूसरे माध्यम नहीं डाल सकते, पूरी की पूरी एब्जॉर्ब नहीं कराई जा सकती। तो <clears throat> इस बात का हमें ध्यान रखना है। इसका मतलब जो टोटल ऊर्जा आई उसका, हाँ कोई मान लीजिए अच्छा रिफ्लेक्टर है तो इसका मतलब हो सकता है वो नाइन्टी परसेंट वापस ले आए, और फिर कुछ ना कुछ इनमें भी चला जाएगा, हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन नहीं हो सकता। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं। Thank you.
सब्सक्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.